हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Rina Biradar और आप देख रहे हो Ghar Ka Khana. और घर के खाने में आज हम बनाएंगे व्रत के लिए स्पेशल ऐसे laddu जो कि आपको बहुत पसंद आएंगे और आपको पेट भी भरने का एहसास ज़रूर होगा और आपको दिन भर भूख भी नहीं लगेगी और ये बहुत टेस्टी और हेल्दी भी बनते हैं। तो मैं यहाँ पे sama chwal ke laddu बनाने जा रही हूँ। तो एक कप सामा चावल मैंने ले लिया है। इस पतीले में हम इसे डाल देते हैं और दो से तीन बार हमें इसे साफ पानी से धो लेना है ताकि इसमें जो भी कचरा हो अपने आप निकल जाएगा। अब यहाँ पे मैंने दो से तीन बार इसे साफ पानी से धो लिया है और इसके ऊपर थोड़ा सा पानी आने तक मैंने पानी डाल दिया है, यानी कि पूरी तरह से मैंने दो ग्लास पानी इसमें डाल दिया है। अभी इसे हमें छोड़ देना है एक घंटा पूरी तरह से भीगने के लिए। तो हमारा यहाँ पे एक घंटा पूरा हो चुका है। तो मैंने इसे निकाल लिया है एक स्ट्रेनर के ऊपर, यानी कि एक छलनी के ऊपर। छलनी के नीचे मैंने पतीला रखा हुआ है ताकि जो भी एक्सेस पानी है वो पूरी तरह से निकल जाए। हमें इसी तरह से पंद्रह मिनट इसे छोड़ देना है। तो यहाँ पे पंद्रह मिनट हो चुके हैं, पूरी तरह से पानी निकल चुका है। अब हम इसे सूखने के लिए डाल देते हैं एक टॉवेल के ऊपर। तो यहाँ पे एक कॉटन का मैंने नैपकिन ले लिया है और इसके ऊपर इसे डाल दिया है। याद रखें इसे हमें पंद्रह मिनट से बीस मिनट तक ही सुखाना है, ज़्यादा देर हमें इसे सुखाना नहीं है। फैन के नीचे हमें इसे रखना है। ये अपने आप पूरी तरह से सूख जाएंगे और बाद में हम इसके बनाएंगे laddu. तो मैंने इसे इस, इस तरह से इस नैपकिन के ऊपर फैला दिया है। अब हम इंतज़ार करेंगे पंद्रह से बीस मिनट का। तो यहाँ पे ये अच्छे से सूख चुके हैं, मैंने निकाल लिया है एक बर्तन में। ये पूरी तरह से एक कप सामा चावल का यूज़ मैंने यहाँ पे किया है, याद रखें। अब हम इसे पीस लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक मिक्सर का जार ले लिया है। अब इसमें डाल देते हैं इसे और एकदम महीन पाउडर हमें इसका लगने वाला है। तो याद रखें यहाँ पे हमें एकदम ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके महीन पाउडर इसका बनाना है। तो मैंने यहाँ पे इसे पीस लिया है। अगर आपको चाहिए तो आप छलनी की मदद से इसे छान के भी ले सकते हो, लेकिन यहाँ पे मेरे मिक्सर में बहुत अच्छे से ये पाउडर बन जाता है, एकदम महीन पाउडर बन चुका है, इसलिए मैंने छाना नहीं। अब डाल देते हैं इसे एक कढ़ाई में। पूरी तरह से मैंने इसे कढ़ाई में डाल दिया है। अब चढ़ा देते हैं इस कढ़ाई को गैस के ऊपर। तो यहाँ पे बिल्कुल भी ये दरदरा नहीं पीसना है, एकदम महीन पाउडर हमें इसका लगने वाला है, याद रखें, तभी ये laddu बहुत अच्छे बनेंगे। अभी लिया है मैंने आधा कप घी। सबसे पहले हम इसी तरह से इसे ड्राई रोस्ट कर लेते हैं। इसमें बहुत ही ज़्यादा मॉइस्चर होता है, इसलिए थोड़ा सा टाइम लगता है इसे अच्छे से रोस्ट होने के लिए। तो गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम पे रखा हुआ है ताकि ये जले नहीं। मीडियम गैस के ऊपर इसे हमें कंटिन्यूसली हिलाते हुए इस तरह से हमें इसे ड्राई रोस्ट करना है। तब तक हमें इसे ड्राई रोस्ट करना है जब तक ये अच्छे से ब्राउन कलर इसका ना आ जाए, अच्छे से इसकी खुशबू ना आ जाए। तो आप देख सकते हो इसका पूरी तरह से मॉइस्चर उड़ चुका है और ये ब्राउन कलर में आ चुका है, इसका कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसी स्टेज में इसमें डालते जाएंगे थोड़ा थोड़ा करके घी। तो मैंने पूरी तरह से आधा कप घी यहाँ पे यूज़ किया है, लेकिन यहाँ पे मैं इकट्ठा घी नहीं डालूंगी क्योंकि कभी-कभी घी कम भी लग सकता है और कभी-कभी ज़्यादा भी, इसलिए मैं थोड़ा-थोड़ा करके घी इसमें डालते जाऊंगी और देखते जाऊंगी कि इसमें कितना घी लगता है। लेकिन आधे से ऊपर घी, आधे कप से ऊपर घी हमें नहीं लगेगा, यहाँ पे याद रखिएगा। यह कम लगेगा लेकिन ज़्यादा इससे नहीं लगेगा। तो मैंने पहले भी थोड़ा सा घी डाल दिया है, अभी थोड़ा-थोड़ा इस तरह से डालेंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे तो पता चलेगा कि इसमें घी कितना लगने वाला है। तो इसी तरह से कंटिन्यूसली हमें हिलाते हुए इसे पकाना है। इसका कलर और भी चेंज हो जाएगा, इसका कलर और इसकी खुशबू बहुत अच्छे आने लगी है। आप देख सकते हो इसका कलर बहुत सुंदर दिखने लगा है और इसकी खुशबू घी डालने की वजह से बहुत अच्छे आने लगी है। इसका मतलब ये रोस्ट अच्छे से हो चुका है। अब सिर्फ हमें दो से तीन मिनट इसे पकाना है। बहुत से लोग स्टार्टिंग में ही घी डालकर ये आटे को अच्छे से रोस्ट करने लगते हैं, लेकिन उससे घी जल जाता है और ये laddu ज़्यादा दिन तक नहीं चलते। अगर आपको ज़्यादा दिन तक ये laddu खाने हैं तो याद रखें कौन से भी laddu हो, लास्ट के स्टेज में अगर हम घी डाल देते हैं तो वो laddu की खुशबू भी बहुत अच्छी आती है, यानी कि घी बिल्कुल भी जलेगा नहीं, ज़्यादा देर तक रोस्ट नहीं होगा। सिर्फ ड्राई रोस्ट करने से ये बहुत अच्छे से रोस्ट भी हो जाता है आटा और जल्दी भी रोस्ट हो जाता है। बाद में घी डालने की वजह से इसकी खुशबू अच्छी आ जाती है और ये laddu बहुत ज़्यादा दिन तक चल जाते हैं। जितना भी घी अभी बचा हुआ था मैंने इसमें डाल दिया है। अभी यहाँ पे मुझे सिर्फ तीन मिनट लग चुके हैं, ये अच्छे से रोस्ट हो चुका है, इसकी खुशबू बहुत अच्छी आने लगी है। अभी हम कर देते हैं गैस की फ्लेम को बंद। अब इसे छोड़ देते हैं ठंडा होने के लिए। आप देख सकते हो इसमें घी अच्छे से दिखने लगा है। बस इतना ही घी इसमें चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं। तो यहाँ पे इसे छोड़ देते हैं ठंडा होने के लिए। दस से पंद्रह मिनट फ़ैन के नीचे मैं इसे रखूँगी। तो यहाँ पे दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं, एक प्लेट में मैंने इसे निकाल लिया है। अब हम इसे थोड़ा सा आटा जैसे गूंथते हैं, बिल्कुल उसी तरह से इसे गूंथेंगे। तो यहाँ पे एक स्पून की मदद से सबसे पहले मैंने इसे थोड़ा सा किया है, अभी हाथों की मदद से इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
तो यहाँ पे हम इसमें डाल देते हैं आप इलायची पाउडर। इलायची पाउडर डालने की वजह से ये laddu बहुत अच्छे और टेस्ट भी देंगे और खुशबू भी बहुत अच्छी आएगी। तो इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून इलायची पाउडर। एकदम फ्रेश इलायची पाउडर का यूज़ करें ताकि इसमें खुशबू बहुत अच्छी आए। अब मैंने इसमें डाल दिया है एक टीस्पून इलायची पाउडर। अब इसके बाद में हम इसमें डाल देते हैं चीनी, लेकिन पूरी चीनी हमें नहीं डालना है, इसका पाउडर डालना है। तो मैंने यहाँ पे पाउडर पहले से ही बना के रखा हुआ था, तो अब हम इसमें डायरेक्टली इसमें डाल देते हैं। तो यहाँ पे चीनी कितनी डालनी है, तो बिगनर्स भी यहाँ पे ये laddu बना सकते हैं, इतनी इजी रेसिपी है। चीनी उतनी डालनी है जो जितनी आपको चाहिए। आप ये laddu बनाते वक्त याद रखें, इसको अच्छे से डो की जैसे बना लें और इसी स्टेज में इसका थोड़ा सा पार्ट यहाँ पे टेस्ट कर लें ताकि आपको पता चलेगा कि इसमें चीनी कितनी डालनी है। तो मैंने यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और थोड़ा सा यहाँ इस तरह से टेस्ट मैं कर लेती हूँ। अगर मुझे चीनी कम लग रही है तो मैं डालूँगी, अगर नहीं तो यहाँ पे इसके डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। तो ये एकदम परफेक्ट चीनी इसमें हो चुकी है। अब हम इसके laddu बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा इसका एक रोल ले लिया है, पेड़ा ले लिया है। अब हम इसके ऊपर इस तरह से बादाम लगा देंगे और laddu बनाते जाएंगे। बहुत इजी रेसिपी है, कोई भी इसे बना सकता है और खाने में इतने टेस्टी और हेल्दी होते हैं कि पूछो मत। अगर आपको ये व्रत में खाने हैं तो बहुत ही अच्छे हैं। एक तो ये हेल्दी है, ऊपर से आपका इसे पेट भर जाएगा और आपको दिन भर भूख भी नहीं लगेगी और एनर्जी फुल रहेगी। इसलिए याद रखें, इसी तरह की रेसिपीज़ व्रत के लिए यूज़ करें, बहुत अच्छे लगते हैं ये ये laddu. एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये laddu आपको कैसे लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। ऊपर से बादाम लगाने की वजह से ये बहुत ही सुंदर लगने लगे हैं। आप चाहे तो बादाम और दूसरे भी कुछ भी जो भी ड्राई फ्रूट होते हैं इसके अंदर भी डाल सकते हो, लेकिन मैंने जानबूझ के नहीं डाले हैं। तो मुझे इस तरह के laddu पसंद है, इसलिए मैंने इस तरह के बनाए हैं। आप इसमें बीच में भी इसके ड्राई फ्रूट डाल सकते हो। तो देख सकते हो कितने सुंदर लग रहे हैं ये laddu, खाने में बहुत टेस्टी और हेल्दी ये laddu आपको कैसे लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इस वीडियो को जितना हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर ज़रूर कीजिएगा। मेरे वीडियोस को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही स्पेशल और मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।